इसराइल लेबनान और इरान के बीच तनाफ गहराता जा रहा है। जो बाइडन ने कहा कि वो इसराइल का साथ दे रहे। लेकिन अगर इसराइल इरान के न्यूकलियर साइट्स पर हमला करता है तो अमेरिका इसमें उसका साथ नहीं देगा। बाइडन के बाइडन के बाद आई है। बाइडन के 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 इस बीच आयर जीसी के डिप्टी चीफ बिगेडियर जनरल अलीफ दावी ने इसराइल को कड़ी चेताब नी दी है। उन्होंने कहा इसराइल की ओर से कोई भी गलत कदम उसके अस्तितों को खत्रे में डाल सकता है। इरान इसराइल के सभी उर्जा शुरोतों को निशाना बनाएगा जिसमें बिजली स्टेशन, रिफाइनरीज और गैस जैसे सेक्टर शामिल है। इरान में इन सभी लक्षों पर एक साथ हमला करने की शमता है। वहीं इरान आर्मी कमांडर इन चीफ ने भी इसराइल को धमकी दिये। मेजर जनरल अब्दोलर रहीम मौसवी ने कहा इसराइल को किसी भी लापरवाही कारवाई के लिए कमभीर और विनाशकारी प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ेगा। हमने पहले भी सयम और धैर का परिचे दिया है। इरान उचित समय पर सटीक और विनाशकारी हमला करने के लिए तैयार है। वहीं अमेरिकी राश्रुपती ने कहा कि वह इरान तेल फैसिलिटी पर संभावित इसराइली हमलों को लेकर चर्चा कर रहे है। बाइडन के इस बयान के बाद इरान ने सीधे अमेरिका को धमकी देते हुए का अगर इसराइल और अमेरिका इरान की तेल रिफाइनरियों को निशाना बनाते हैं। तो इरान, सौधी अरब, अजरवेजान, कुवेत, युएई और बहरीन समेथ पूरे इलाके में रिफाइनरियों और तेल शेत्रों में आग लगा देगा। इससे अमेरिका और इसके सहयोगियों को तेल को लेकर हाहाकार मत जाएगा। इरानी धमकी के बाद अब बाइडन के सुर्फ बदले-बदले से नजर आए। अब अमेरिकी राश्रोपती जो बाइडन नहीं चाहते कि इसराईल ईरान के तेल उतपाथ सेयंत्रों को निशाना बनाए। उन्होंने कहा कि इसराईल ने अब तक ये तैह नहीं किया है कि वे किस तरह से हमला करने जा रहे है। इस पर चर्चा चल रही है। जो बाइडन ये कोई सोच भी नहीं सकता बतादे कि इरान दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा तेल उत्पादक है जो अपने उत्पादन का लगबग आदा हिस्सा विदेशों में निर्यात करता है खेर अब इस बढ़ते तनाव के बीच देखने वाली बात ये होगी कि क्या इसराइल अमेरिका की बात मानता है या फिर अमेरिका के खिलाफ जाकर इरान के तेल भंडार पर हमला कर युद्ध को और भेंकर बनाते हुए नए युद्ध के लिए ललकारता है